इस वीडियो में special file के बारे में जानकारी लेंगे। जिन पॉइंट के ऊपर आज डिस्कशन करेंगे वो है introduction, types of special file, Riffler file, Mill Saw file, crossing file, Barrette file, Tinker file, rotary file, machine file for hand filing machine, pinning of file और कॉन्वेक्सिटी ऑफ file के बारे में पूरी विस्तार पूर्वक जानकारी हासिल करेंगे। दोस्तों, इसके पहले हमने file के बारे में जानकारी दी थी, जिसमें elements of file, cut of file, grade of file और सेक्शन और shape of file के बारे में और वैसे ही नीडल file के बारे में जानकारी दी थी। उन सभी वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, उन्हें आप ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, अगर आप नए हो, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। सबसे पहले वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक जरूर कीजिएगा। चलिए दोस्तों, अब हम जानते हैं इसके इंट्रोडक्शन के बारे में। वर्कशॉप में कार्य करते समय कई ऐसे कार्य भी करने पड़ते हैं जिनको साधारण file के द्वारा नहीं बना सकते, इसलिए ऐसे कार्य करने के लिए special file बनाई गई है जो कार्य के अनुसार भिन्न भिन्न आकार और साइजों में पाई जाती है। कौन से कौन से आकार और साइज में पाई जाती है यह अब हम देखते हैं। इसके जो प्रकार हैं उसके बारे में जानते हैं। सबसे पहला प्रकार है Riffler file, Mill Saw file, crossing file, Barrette file, Tinker file, rotary file, machine file for hand filing machine. इस तरह इसके ये प्रकार है और जो अक्सर प्रयोग में लाए जाते हैं। सबसे पहले अब हम जानते हैं इसमें Riffler File के बारे में। इस प्रकार की फाइलों का प्रयोग डाई सिंकिंग, इनग्रेविंग तथा सिल्वर स्मिथी में जो कार्य होते हैं वह करते हैं। ये विभिन्न आकार तथा साइज तथा स्टैंडर्ड वाले जो दाते होते हैं उसमें कटे होते हैं और इनका उपयोग ड्राई सिंकिंग, इनग्रेविंग तथा सिल्वर कार्यों में किया जाता है। Mill Saw File, यह file देखने में flat file जैसी होती है जिसके एक या दोनों जो एज होते हैं वो गोलाई में बदने होते हैं। कार्य के अनुसार यह 150 से 250 mm लंबी पाई जाती है। इसका अधिकतर प्रयोग जो सा होती है उसके दांते तेज करने के लिए और अर्ध गोलाकार आकार की जो ग्रूव होते हैं उनको फाइलिंग करने के लिए किया जाता है। मशीन शॉप में इस file को फ्लोट file भी तथा लेथ file भी कहते हैं। Crossing File, इस file को शेड वाली file भी कहते हैं। इस file के दोनों फेस अलग-अलग अर्ध गोलाइयों में बने होते हैं। इस file का अधिकतर प्रयोग भिन्न-भिन्न साइज के कॉन्केव सरफेस के ऊपर फाइलिंग करने के लिए किया जाता है। Barrette File, यह file त्रिकोण आकार की होती है। इस file का एक फेस चौड़ा और बाकी दोनों फेस कम चौड़े होते हैं। इसके अधिक चौड़ाई वाले फेस पर दांते कटे होते हैं और कम चौड़ाई वाले फेस पर भी दांते कटे होते हैं। यह file कार्य के अनुसार 100 mm से 200 mm तक लंबी पाई जाती है। इस file का अधिकतर प्रयोग किसी स्लॉट या ग्रूव को शार्प तथा फिनिश करने के लिए किया जाता है। Tinker's File, यह file चौकोर आकार की होती है जिसके नीचे वाले फेस पर दांते कटे होते हैं। इसके ऊपर वाले सिरे पर हैंडल लगा होता है जिसको पकड़कर आप फाइलिंग कर सकते हैं। इस प्रकार की file टिंकरिंग के बाद ऑटोमोबाइल की जो बॉडी होती है उसको फिनिश करने के लिए प्रयोग किया जाता है। Rotary File, इन फाइलों में एक घुमावदार शाक होता है। यह एक विशेष प्रकार की file है जिसके मशीन के ऊपर फिट कर दिया जाता है, जिसमें फ्लेक्सिबल शाफ्ट हो या न्यूमेटिक से जो चलने वाली मशीन हो उसके ऊपर इसको फिट कर दिया जाता है। इस प्रकार file का प्रयोग ड्राई सिंकिंग तथा माउंट जो नाप होते, नाब होते हैं उसको फिनिश करने के लिए, हटाने के लिए इस file का प्रयोग किया जाता है और इसको अक्सर मशीन में ही फिट करके फाइलिंग की जाती है। Machine file for hand filing machine. Machine file पर डबल कट दाते होते हैं जिसको फाइलिंग मशीन पर होल्ड करने के लिए तथा प्रोजेक्शन होते हैं। इसकी लंबाई तथा आकार मशीन की क्षमता के अनुसार होती है। इस प्रकार की file का प्रयोग इंटरनल और एक्सटर्नल सतह पर फाइलिंग करने के लिए किया जाता है तथा इसका मुख्य प्रयोग डाई सिंकिंग तथा अन्य टूल रूम पे में जो कार्य होते हैं उसमें प्रयोग में किया जाता है।
Pinning of file. File के द्वारा कोई ऑपरेशन करते समय कभी-कभी file के दांतों के बीच में धातु के छोटे-छोटे कण फंस जाते हैं, जिसे file की पिनिंग होना कहते हैं। यदि इन फंसे हुए कणों के साथ file का प्रयोग करेंगे तो वह सरफेस पर खरोच के निशान बना देती है, जिससे सरफेस अच्छी नहीं दिखाई देती और ना ही ठीक बन पाएगी। इसलिए यदि file में पिनिंग हो जाए तो उसे file कार्ड के द्वारा साफ करके प्रयोग में लाना चाहिए। File में पिनिंग होने के मुख्य कारण होते हैं मुलायम धातुओं को file करते समय प्राय file में पिनिंग हो जाती है। स्मूथ file को यदि अधिक दबाव देकर चलाएंगे तो उसमें जल्दी ही पिनिंग हो जाती है। कन्वेक्सिटी ऑफ file, file की कन्वेक्सिटी क्या होती है इसके बारे में अब हम बात करेंगे। File को यदि ध्यान से देखा जाए तो उसकी लंबाई के बीच का भाग कुछ उभरा हुआ दिखाई देता है। या आंखों से आपको दिखाई नहीं देगा लेकिन उभरा हुआ होता है। अगर आपने कैलिपर से अगर मेजर किया तो पता चल जाएगा। File के इस उभरे हुए भाग को file की कन्वेक्सिटी कहते हैं। File पर कन्वेक्सिटी रखने के प्राय निम्नलिखित कारण होते हैं जो हम देखेंगे। File में कन्वेक्सिटी होने से file को चलाते समय अधिक ताकत नहीं लगती, ये एक बहुत बड़ा एक एडवांटेज होता है। और file को आसानी से भी कंट्रोल किया जा सकता है क्योंकि file की पूरी बॉडी चाप के साथ कांटेक्ट में नहीं आती, पूरे सरफेस के ऊपर कांटेक्ट में नहीं आती, इसीलिए उसे आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं। जो ऊपरी हुए जो कन्वेक्सिटी जो पोर्शन होता है वही file चाप के सरफेस में कांटेक्ट में आ जाता है। फाइलिंग ऑपरेशन करते समय file बिल्कुल सीधी नहीं चलती क्योंकि दोनों हाथों के दबाव कुछ ना कुछ कम ज़्यादा होता है, इसीलिए वो बिल्कुल सीधी नहीं चलती। इसे रॉकिंग एक्शन कहते हैं। इस प्रकार यदि file बिना कन्वेक्सिटी के बनाई जाएगी तो file की पूरी बॉडी समतल होने के कारण वह सेंटर की अपेक्षा आगे और पीछे के जो दोनों छोर होते हैं वो ज़्यादा घिस जाएंगे और बीच का जो भाग पोर्शन होगा वो उभरा हुआ दिखाई देगा। इससे बचने के लिए इसे कन्वेक्सिटी कहते हैं। और तीसरा जो कारण है, file मैन्युफैक्चरिंग करते समय वो बेंड नहीं होती। ये बहुत बड़े एक एडवांटेज है कन्वेक्सिटी ऑफ file के।
दोस्तों, आपको ये पूरा समझ में आ गया होगा। आपको ये जानकारी कैसी लगी? आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक नहीं किया होगा तभी सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलेगा और नए वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक जरूर कीजिएगा।